हाई डिस इस केतम फ्रॉम आइडीसी दूस्तों एपल रिलिस कर दिया है आउस 18.1 डेवर बेटा वन और यह वाला अपडेट आपको जस्ट 15 प्रो एंड 15 प्रो मैक्स में देखने को मिलेगा विकॉस यह अपडेट अपने साथ एपल इंटरेश का सपोर्ट लेगा आता है न आपडेट डाउलोड करने के लिए आपको डेवर बेटा के लिए अपने आइफ़न को अन्रॉल करना पड़ेगा और उसके लिए आपको जस्ट बेटा डॉट एपल डॉट कॉम पे जाना है और अपनी एपल आईडीस से लॉग इन कर लेना है और आपको रेगिलर आयोस 18. 10.0 बेटा के साथ आयोस 18.1 डेटा भी आपके आइफ़न में देखने को मिल जाएगा अगीन मेक शॉर यह वाला डेवर डेटा जस्ट आइफ़न प्रों प्रिप्टिंप्रों मैस के लिए हैं आपको अधर आइफ़न में इसका अपडेट देखने को नहीं मिलेगा और आप आप देख सकते हैं अगर आप और चाइना में हैं तो आपको अभी एपल इंटेलिजेंस का सपोर्ट आपके आइफ़न में देखने को नहीं मिलेगा आपको आयोस 18.1 बेटा वन में अपडेट करने के बाद आपको एपल इंटेलिजेंस एक नया सेक्शन अपने आइफ़न देखने हो मिलेगा और उसके बाद जैसे आप एपल इंटेलिजेंस विस्ट लिस्ट में जॉइन करेंगे उसके बाद एपल दो से पाच मिनिट लगाएगा आपके आइफ़न में कुछ इंपोर्टन फाइल्स डाउनलोड करने के लिए और उसके बाद आपका आइफ़न ए आपको एक एक करके बताता हूँ कि अपने आइफ़न के बॉटम पर टैप करेंगे तो आपका टैब टू सी एक्टिवेट हो जाएगा उसके बाद जो आप सीडी को बोल के बताते थे वह आप टाइप कर सकते है और उसके बाद आप सीड़ी आपको यहाप यह पको यहाप इस तरह से result देगा तो यह काफी cool future है जो आपको apple intelligence के साथ देखने को मिलने वाला है उसके बाद आपको apple intelligence के साथ all new writing tool देखने को मिल जाता है जहाँ पे आप different tools टूल्स क्लेक्ट करके अपने text को rewrite कर सकते है and as you can see आपको proofread friendly and professional जैसे text को rewrite करने का option देखने को मिल जाता है और दोस्तों आपको यह all new writing tool अपने mail, notes and other supported application में देखने को मिलने वाला है apple intelligence का एक और feature जिसके लिए personally मैं बहुत ज्यादा excited हूँ वो है call recording basically with apple intelligence as you can see आप अपने iPhone में call recording कर पाएंगे और जैसे आप call end करेंगे आपका ही recording आपके note application में save हो जाएगा and note application में call recording save होने के बाद ना आप सिर्फ उसको सुन पाएंगे but also आप उसकी summary भी इस तरह से निकल पाएंगे so personally I am very excited for this call recording feature in apple intelligence and that's it friends यह थे apple intelligence के कुछ basic feature जो आपको iOS 18.1 beta 1 के साथ आपके iPhone में देखने को मिलते हैं make sure यह वाल अपडेट आपको just 15 pro and 15 pro max में ही देखने को मिलने वाला है तो अगर आप किसी और iPhone में double beta run कर रहे हो तो आपको 18.1 double beta 1 का update आपके iPhone में देखने को नहीं मिलेगा और अभी तो यह apple intelligence का just start है आगे आपको memoji application and और भी बहुत सारे apple intelligence के features अपने iPhone में देखने को मिलने वाले हैं जिसके regular videos आपको यहाँ पे idvices care पे मिलने वाले हैं तो आप up to date रहने के लिए अभी हमारी चैनल को subscribe कर सकते हैं and that's it friends I hope video आपके लिए helpful था वीडियो का आपको यह लगए दें प्लीज वीडियो लाइक हीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंस साथ आयों सेटिंगे मोर अपडेट्स एसवेल एपल इंट्रेश के साथ अप्टू देखने के लिए अभी हमारी चैनल आइड़ी वाले वीडियो में थैंक्स पो झाले कि अभी हमारी चैनल आइड़ी वाले वीड़ी वीडियों सेटिंगे में थैंक्स एसजिए अपर शेचर आपको यह लाइड़ी वाले का यह ले में और रहाए जाब हे अभाए आख सुए आपको यह लाई हुए जासे वाले का ले अपको यह लावाए झाल झाल